हेलो फ्रेंड्स, वेलकम here. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी घर में स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे, लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे, तरक्की कर रहे होंगे। आज की रीडिंग है हमारी डेट ऑफ बर्थ के बिहाफ पर। अगर आपको आपकी जन्म तारीख पता है, यहाँ पर आपको खुद की जन्म तारीख चेक करनी है एंड तो आपकी मैरिज कब होगी, किससे होगी, आपकी शादीशुदा ज़िंदगी कैसे होगी एंड ईच एंड एवरीथिंग जो भी आपके फ्यूचर Spouse के बारे में, In-laws के बारे में, आपकी married life के बारे में, आपकी रोमांटिक जर्नी के बारे में, आपके फाइनेंस और कैरियर के बारे में आफ्टर मैरिज मुझे समझ में आएगा, जो मुझे कार्ड्स बताएंगे डेफिनेटली मैं आपको बताने वाली हूँ। तो आज की रीडिंग है कि आपकी मैरिज कब होगी, किससे होगी, आपके In-laws कैसे होंगे, आपके हस्बैंड कैसे होंगे, आपकी वाइफ कैसी होंगी, आपकी आफ्टर मैरिज ज़िंदगी कैसी होगी, शादीशुदा लाइफ कैसी होगी। तो पाइल नंबर वन, जिनकी डीओबी, जिनकी जन्म तारीख two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty twenty two twenty four twenty six twenty eight thirty है, ये इन लोगों के लिए पाइल नंबर वन है। और पाइल नंबर टू है जिनकी डीओबी है one three five seven nine eleven thirteen fifteen seventeen nineteen twenty one twenty three twenty five twenty seven twenty nine thirty one. तो आप दोनों पाइल्स को ध्यान से देख लीजिए। जिस पाइल में आपकी जन्म तारीख है आपको वो पाइल चूज़ करना है और वहाँ से अपनी रीडिंग को देखना स्टार्ट करना है। विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं रीडिंग की ओर, देखते हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है उनकी शादीशुदा ज़िंदगी के बारे में कार्ड्स क्या बताते हैं। वेलकम पाइल नंबर वन, जिनकी डीओबी जन्म तारीख date of birth two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty twenty two twenty four twenty six twenty eight thirty है। हम लोग इस रीडिंग में चेक करने वाले हैं कि आपकी शादी कब होगी, किससे होगी, आपके फ्यूचर Spouse कैसे होंगे, In-laws कैसे होंगे, आपकी married life कैसी होगी। ये एक टाइमलेस रीडिंग है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी एंड ये जनरल है तो ज़रूरी नहीं है सभी बातें सभी से रेजोनेट करें, जितनी आपसे रेजोनेट करें उतनी रखें एंड लीव द रेस्ट। आपके लिए कार्ड्स हैं five of cups, the hermit, the fool, king of cups, queen of cups, the devil, four of pentacles, two of cups. अगर जोडियक साइन की बात की जाए तो वर्गो हो सकते हैं आप, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो हो सकते हैं आप, एरीज, लियो, सैज हो सकते हैं, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न हो सकते हैं। ये जो साइन है मुझे प्रोमिनेंट दिखाई दे रहे हैं। वैसे तो सभी जोडियक साइन मौजूद होते हैं बट ये साइन प्रोमिनेंट है। डेट्स की बात की जाए तो five, fourteen, twenty three, one, nineteen, twenty eight, ten, thirty, thirty one, nine, eighteen, twenty seven, two, eleven, twenty one, thirty one, Twelve and twenty one आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं। अगर आप किसी रिश्ते से डील कर रहे हैं, किसी पार्टनर से डील कर रहे हैं, किसी को जानते हैं, तो हो सकता है ये डेट्स या फिर ये जोडियक साइंस उनसे भी रेजोनेट करें। यहाँ पे मुझे फाइव ऑफ कप्स कार्ड ये बताता है कि आपके फ्यूचर Spouse, चाहे आप हस्बैंड के लिए देख रहे हैं चाहे आप वाइफ के लिए देख रहे हैं, आपके फ्यूचर Spouse काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होंगे, काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होंगे एंड इनको छोटी-छोटी बातें हर्ट करेंगी, परेशान करेंगी, जिससे ये बहुत ज़्यादा लो फील करेंगे। द हर्मिट कार्ड मुझे ये बताता है कि आपके फ्यूचर Spouse काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल होंगे, धार्मिक होंगे, धर्म कर्म और अच्छे कर्मों में विश्वास करके आगे बढ़ने वाले होंगे। आपके फ्यूचर Spouse टीचर हो सकते हैं, लेक्चरर हो सकते हैं, स्पिरिचुअल हीलर हो सकते हैं, टारो रीडर हो सकते हैं, या आप हो सकता हो कि आपसे ये चीज़ें रेजोनेट कर रही हूँ, एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजर या फिर किसी भी फील्ड में वो हैं तो वो औरों को राह दिखाते होंगे, औरों को गाइड करते होंगे, औरों को काम समझाते होंगे एंड औरों से अपने अंडर काम करवाते होंगे। द फूल का कार्ड मुझे ये बता रहा है कि आपके फ्यूचर Spouse ना काफ़ी ज़्यादा रिस्क टेकिंग की एनर्जी रखते होंगे। दैट मीन्स अगर उनका उनका कहीं बिलीव है, उनका कहीं ट्रस्ट है, उनको लगता है कि कुछ सही है उनके लिए, उनकी फैमिली के लिए, तो नो मैटर कि लोग क्या कह रहे हैं या उनकी अपनी फैमिली क्या कह रही है, जो चीज़ें उनको सही लगती हैं वो उनको ट्राई ज़रूर करेंगे। आपके future spouse the fool card is implying कि बहुत रोमांटिक होंगे, लविंग होंगे, केयरिंग होंगे, लाइफ में आगे बढ़ने वाले होंगे। एंड हो सकता है कि आप में से बहुत लोगों को आपके फ्यूचर Spouse खुद से आकर प्रपोज करें एंड अप, अपना प्यार कन्फेस करें या फिर मैरिज का प्रपोजल सेंड करें कि हाँ वो आपको पसंद करते हैं तो उनके साथ आप वेडिंग कर लो। किंग ऑफ कप्स का कार्ड मुझे ये बताता है आपके फ्यूचर Spouse वाटर साइन के हो सकते हैं, वाटर एनर्जी होगी उनमें काफ़ी ज़्यादा, ये काफ़ी इमोशनल होंगे, सेंसिटिव होंगे, लविंग होंगे, केयरिंग होंगे एंड रिश्तों की बहुत अहमियत रखने वाले होंगे, रिश्तों की काफ़ी परवाह होगी। एंड इसके नेक्स्ट आया है queen of cups. King of cups and queen of cups एक दूसरे के काउंटर पार्ट है, तो आप लोग मेड फॉर ईच अदर होगे एंड काफ़ी टाइम से एक दूसरे को मिलने के लिए स्ट्रगल कर रहे होगे, काफ़ी जन्मों से हो सकता है आप लोगों का स्ट्रगल चल रहा हो एक दूसरे के साथ रीयूनाइट होने के लिए, यूनाइट होने के लिए, वेडिंग करने के लिए। तो आप दोनों मेड फॉर ईच अदर हो, डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन में हो, सोलमेट्स हो सकते हैं आप में से बहुत सारे लोग एंड कुछ लोग twin flames भी हो सकते हैं। आपके फ्यूचर Spouse आपको भगवान की ब्लेसिंग से मिलेंगे एंड इनके मिलते ही आपकी लाइफ में जस्ट लाइक हैप्पीनेस एंड काफ़ी ज़्यादा अबंडेंस आएगी। आप काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअली खुद को मेच्योर पाओगे, खुद को आगे बढ़ता हुआ देखोगे, काफ़ी ज़्यादा तरक्की हासिल करोगे, लोग आपकी काफ़ी रिस्पेक्ट करेंगे एंड आपके शादीशुदा लाइफ को देखकर सभी लोग बहुत तारीफ़ करेंगे कि क्या जोड़ी है, हमेशा एक दूसरे की बात सुनकर चलते हैं, एक दूसरे की सलाह मानकर चलते हैं, कितना प्यार है दोनों में, कितने अच्छे से फैमिली, सोसाइटी, समाज में इन्होंने अपनी इमेज बनाई है और कितने अच्छे से सबको ट्रीट करते हैं। दोनों ही बहुत ही लविंग, केयरिंग एंड पोलाइट हो गए। एंड मैं ये भी बता दूँ कि आपके जोन से गुण हैं या आप में जोन सी कमियाँ हैं, हो सकता है आपके फ्यूचर स्पाउस में भी सिमिलर हों। काफ़ी लोगों के लिए मैं ये भी देख पा रही हूँ। द डेविल का कार्ड मुझे यहाँ पर ये बताता है कि आपके फ्यूचर स्पाउस आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा पॉजेसिव होंगे। पॉजेसिव तो होते हैं और लोग अच्छा भी लगता है कि कोई हमें लेकर पॉजेसिव है, बिकॉज वही पॉजेसिव होता है जो हमें प्यार करता है या जो हमें प्यार करती है। लेकिन ये इतने ज़्यादा पॉजेसिव होंगे, हो सकता है समटाइम इनकी बार बार क्वेश्चन पूछने की या फिर पॉजेसिव की आदत से आप लोग परेशान हो जाओ और समटाइम आप लोगों के बीच में छोटे छोटे आर्ग्यूमेंट्स हो जाएं। आपके फ्यूचर स्पाउस का नेचर ना थोड़ा सा ज़िद्दी भी हो सकता है और कुछ लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़िद्दी भी ये हो सकते हैं with the card of four of pentacles. Taurus Virgo Capricorn की एनर्जी है एंड वही ये एनर्जी बताती है कि ये डाउन टू अर्थ होंगे, अपनी मेहनत से पैसा कमाना जानते होंगे, अपनी मेहनत से हर एक गोल अपना अचीव करना जानते होंगे। ये दूसरों पर डिपेंडेंसी नहीं रखेंगे, ये खुद की मेहनत के दम पर सब कुछ क्रिएट करेंगे और लाइफ में आगे बढ़ेंगे। वहीं आपके फ्यूचर स्पाउस थोड़े से कंजूस हो सकते हैं। दैट मीन्स अगर इनकी अर्निंग बहुत ज़्यादा अच्छी भी है ना, तो भी ये बहुत सोच समझ के खर्च करेंगे, अननेसेसरीली पैसों को वेस्ट नहीं करेंगे। आपके फ्यूचर स्पाउस काइंड हार्टेड होंगे, लोगों की हेल्प करेंगे, लोगों को राह दिखाएंगे, लोगों के लिए हमेशा रेडी रहेंगे। जब उनको पाएंगे कि वो ज़रूरत में है तो डेफिनेटली ये उनकी हेल्प करेंगे। कुछ लोगों के लिए आपके फ्यूचर स्पाउस आपसे एज में काफ़ी ज़्यादा बड़े हो सकते हैं, मैच्योर हो सकते हैं एंड वहीं कुछ लोगों के लिए उनके फ्यूचर स्पाउस उनसे काफ़ी ज़्यादा उम्र में छोटे हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए देख रही हूँ with the card of king of cups and queen of cups की आप लोगों की उम्र में एक दो साल का डिफरेंस हो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी रहेगी। कुछ लोगों के लिए फ्यूचर स्पाउस की हाइट काफ़ी ज़्यादा छोटी हो सकती है, स्मॉल हाइट के हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए आपकी और उनकी हाइट इक्वल होगी एंड वहीं कुछ लोगों के लिए आपके फ्यूचर स्पाउस काफ़ी लॉन्ग हाइट के या फिर मीडियम हाइट के भी हो सकते हैं। अब आप में से कई लोग बोलेंगे कि मैम आपने तो सब बता दिया, पर मुझे यहाँ पे ये सब दिख रहा है इसलिए मैं बता रही हूँ। जनरल रीडिंग्स होती है गाइस, अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग मैसेजेस आते हैं, ठीक है। ये आपकी personal reading नहीं है, तो जो आपसे रेजोनेट करे उसको रखें एंड लीव द रेस्ट. आपके फ्यूचर स्पाउस बहुत ज़्यादा पैशनेट एंड सेक्सुअल डिज़ायर्स रखने वाले होंगे। आप लोगों की रोमांटिक लाइफ बहुत ज़्यादा अच्छी रहने वाली है, हमेशा आपसे जुड़े रहेंगे, आपके टच में रहेंगे एंड कोई मौका नहीं छोड़ेंगे रोमांस करने का, फिजिकल relationship बनाने का, आपके इर्द गिर्द घूमने का, आपके करीब घूमने का, आपको टच करने का, आपको महसूस करने का एंड आपके साथ प्ले करने का। इनकी काफ़ी ज़्यादा फैंटेसीज हो सकती हैं कि आफ्टर मैरिज ये ये करना चाहते हैं, वो करना चाहते हैं और डेफिनेटली ये सारी फैंटेसीज को ट्राई करेंगे। आपके फ्यूचर स्पाउस के लिए हो सकता है कि ये किसी बड़ी सिटी में रहते हों जहाँ पे बहुत ज़्यादा बिल्डिंग्स हों, काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हो एंड काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न मशीनरी से वर्क होता हो। आपके फ्यूचर Spouse हो सकता है किसी वाटर रिलेटेड जॉब में हो, किसी जिम में हो, किसी जिम को चलाते हो, या फिर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि किसी एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में हो। एंड वही कुछ लोगों के लिए मैं देख पा रही हूँ कि आपके फ्यूचर Spouse किसी एडवेंचरस फील्ड में भी हो सकते हैं जहाँ उन्हें डे टू डे लाइफ में एडवेंचरस टास्क करने होते हैं। आपके फ्यूचर Spouse पेट लवर हो सकते हैं, डॉग हो सकता है आपके पास या उनके पास। एंड कुछ लोगों के future spouse actor, actress, model, freelancer में जॉब करने वाले, या फिर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि काफ़ी मन पसंदीदा कपड़े पहनने वाले, या फिर लोगों को हंसाने से रिलेटेड कुछ काम करने वाले, कुछ एंटरटेन करने वाली फील्ड में भी हो सकते हैं। डेफिनेटली ये कार्ड्स मुझे बता रहे हैं बहुत सारे लोगों की लव मैरिज होने वाली है इनके साथ। ये आपको प्रपोज करेंगे, आप भी उनको पसंद करोगे एंड एक दूसरे के साथ डिसाइड करके आप लोग मैरिज करोगे। एंड डेफिनेटली आप में से कई लोगों की मैरिज काफ़ी जल्दी होने वाली है। अगर आपकी In-laws की बात की जाए तो आपके mother in law and father in law बहुत ज़्यादा लविंग केयरिंग होने वाले हैं, आपको अंडरस्टैंड करने वाले हैं। आपको आफ्टर मैरिज काफ़ी अप्रिसिएशन मिलने वाला है। आप आफ्टर मैरिज अपना अगर कोई वर्क चलाना चाहते हो, आ, कोई जॉब कंटिन्यू करना चाहते हो, कोई बिजनेस करना चाहते हो, तो इसमें भी आपके In-laws आपको सपोर्ट करेंगे। आपके In-laws एंड आपके फ्यूचर Spouse हमेशा आपको गाइड करेंगे, आपको सलाह देंगे, आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे एंड आपको मोटिवेट करेंगे। आपके फ्यूचर Spouse को ट्रैवलिंग का बहुत शौक होगा एंड ये देश विदेश घूमेंगे एंड आपको भी घुमाएंगे एंड हो सकता है हनीमून पे भी आप लोग अपने ड्रीम प्लेसेस पे जाओ एंड वहाँ काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करो। अब हम चेक करेंगे कि आपकी वेडिंग कब होगी। फ्रेंड्स, अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट की है, आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। अब हम चेक करने वाले हैं कि आपकी शादी होगी कब, टाइम फ्रेम क्या रहेगा। तो हमारे पास कार्ड्स हैं existence, experiencing, harmony and sorrow. मैं ये देख पा रही हूँ कि आप अपनी लाइफ में सब कुछ हासिल कर पाए हैं, कर चुके हैं इवन, और आपको सिर्फ और सिर्फ टेंशन है कि आपकी मैरिज कब होगी एंड मैरिज को लेकर आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। अब आपको अकेले लाइफ में आगे बढ़ना अच्छा भी नहीं लगता, आपका भी मन करता है कि आपके भी Spouse हों, आप भी उनके साथ खेलें, घूमें फिरें, इंजॉय करें लाइफ का। एंड अब आप अकेले वाली लाइफ से बोर हो चुके हो, सिंगल वाली लाइफ से बोर हो चुके हो। मैं आपको कहना चाहूँगी कि गाइस, एक बार आपकी मैरिज हो गई ना तो ये सिंगल वाली लाइफ कभी लौट कर नहीं आएगी। तो अगर आप इतने ज़्यादा बोर हो चुके हो और इतनी ज़्यादा पेनफुल कंडीशन में हो, सोरो वाली कंडीशन में हो, तो मैं आपको कहना चाहूँगी कि मैरिज तो आपकी बहुत जल्दी होने वाली है। तो इस पेनफुल वाली कंडीशन से बाहर निकल के जो सिंगल वाली लाइफ है ना, जो सिंगलहुड है आपका, उसको एंजॉय करो, क्योंकि ये टाइम फ्रेम आपको दोबारा नहीं मिलेगा एक बार आपकी मैरिज हो जाती है तो।
एंड कार्ड है आपके लिए एग्जिस्टेंस, एक्सपीरियंसिंग हार्मनी, जो कि मुझे ये बताता है कि आप में से कई लोगों की wedding within next three months fix हो सकती है, नेक्स्ट टेन मंथ्स में हो सकती है। और मैक्सिमम लोगों की वेडिंग जब भी वो ये रीडिंग देख रहे हैं, ये वीडियो देख रहे हैं, विद इन अ ईयर आप लोगों की मैरिज आपके फ्यूचर स्पाउस के साथ डेफिनेटली हो जाएगी। So congratulations in advance and hope for the best. अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। Thank you so much for watching. Bye for now. Have a good day. Take care. Hey friends, welcome pile number two, जिनकी डीओबी है one three five seven nine eleven thirteen fifteen seventeen nineteen twenty one twenty three twenty five twenty seven twenty nine thirty one. इस रीडिंग में हम लोग चेक करने वाले हैं कि आपकी शादी कब होगी, किससे होगी, आपके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे, आपके In-laws कैसे होंगे। जो भी मुझे कार्ड्स बताएंगे definitely I am going to tell you each and everything. अगर आपसे ये रीडिंग रेजोनेट करे तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। ये एक जनरल रीडिंग है, ज़रूरी नहीं है सभी से सभी बातें रेजोनेट करें। एंड ये टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। आपके लिए कार्ड्स आए हैं seven of wands, ten of pentacles, four of swords, king of cups, four of pentacles, two of cups, the moon and the magician. Zodiac sign की बात की जाए तो Aries, Leo, Sag, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Pisces, Scorpio, सभी जोडियक यहाँ पर मौजूद हैं। और जो सबसे ज़्यादा मौजूद हैं वो मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं Taurus, Virgo, Capricorn and Cancer, Pisces, Scorpio, right. तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ with the card of seven of wands, आपके फ्यूचर स्पाउस ना बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा मेहनती होने वाले हैं। ईजिली गिव अप ना करना, मेहनत के दम पे सब कुछ हासिल करना, दिन एंड रात काम करना और कुछ अपने गोल्स को अचीव करना। तो इनके काफ़ी स्ट्रॉन्ग गोल्स होंगे, काफ़ी मेहनती ये होंगे एंड अपनी मेहनत के दम पर सब कुछ अचीव करेंगे। टेन ऑफ पेंटिकल्स मुझे ये बता रहा है कि आपके फ्यूचर स्पाउस को पैतृक संपत्ति काफ़ी मिली होगी। दैट मीन्स उनके पेरेंट्स से उनको काफ़ी कुछ मिला है, knowledge, wisdom, abundance, each and everything. हो सकता है कि उनके एक से ज़्यादा घर हो एंड काफ़ी ज़्यादा अबंडेंट हो, अपनी पर्सनल गाड़ियाँ हों एंड काफ़ी वेल स्टेबल हो। फैमिली इतनी स्टेबल है तब भी ये खुद के दम पर अपना भी एक आइडेंटिटी बनाएंगे एंड उस पर आगे बढ़ेंगे। ऐसा नहीं कि फैमिली के पैसों पर ऐश करेंगे, नॉट लाइक दिस। ये बहुत मेहनती होंगे एंड काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क करेंगे। With the card of four of swords, ये फैमिली की बहुत केयर करेंगे, इनकी फैमिली को कोई नुकसान ना पहुंचाए, इनकी इन इन चीज़ों की इन्हें हमेशा फिक्र रहेगी एंड हमेशा गॉड से प्रे करते रहेंगे कि इनकी फैमिली को कोई नुकसान ना पहुंचे, कोई दुख ना पहुंचे, कोई तकलीफ़ ना पहुंचे। ये पर्सन खुद परेशानियों में रहेंगे लेकिन अपनी परेशानियां अपनी फैमिली से शेयर नहीं करेंगे क्योंकि ये अपनी फैमिली को स्ट्रेस नहीं देना चाहते होंगे। With the card of king of cups, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा लविंग होंगे, केयरिंग होंगे, पैम्परिंग होंगे, इमोशनल नेचर रखते होंगे एंड काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक भी होंगे। With the card of four of pentacles ये पर्सन जिद्दी हो सकते हैं, कंजूस हो सकते हैं एंड ये पर्सन के दिमाग में ना हमेशा ये चलता रहेगा कि कैसे आ, पैसों को जोड़ना है और कैसे बिजनेस कैरियर जॉब जो भी ये करते हैं उसमें तरक्की हासिल करनी है, कैसे आ, दो से चार घर बनाने हैं, चार से छः बनाने हैं, कैसे आगे बढ़ना है, कैसे नई नई ट्रांसपोर्ट्स खरीदनी है, नए नए व्हीकल्स खरीदने हैं एंड लाइफ में कैसे तरक्की करनी है। तो ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा बिजनेस ओरिएंटेड होंगे। आप में से हो सकता है कई लोगों के फ्यूचर स्पाउस बिजनेसमैन या बिजनेस वुमेन हो। टू ऑफ कप्स बताता है ये पर्सन काफ़ी मिलनसार होंगे, फ्रेंडली नेचर रखते होंगे एंड आपके साथ भी इनकी कंपैटिबिलिटी काफ़ी अच्छी बनेगी। द मून कार्ड मुझे ये बताता है कि ये पर्सन को थोड़े से इश्यूज होंगे कि इनसिक्योरिटी इनके साथ रहेगी, ये अक्सर अपने रिश्तों को खोने से डरते होंगे जिसकी वजह से ये जल्दी से रिश्तों को एक्सेप्ट ही नहीं करते होंगे। द मैजिशियन कार्ड मुझे ये बताता है कि ये पर्सन बहुत अच्छे मैनिफेस्टर होंगे, काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट होंगे, लाइफ में आगे बढ़ने वाले होंगे एंड जो भी ये मैनिफेस्ट करेंगे डेफिनेटली हासिल करेंगे एंड आपको हासिल करना भी इनकी मैनिफेस्टेशन का ही एक पार्ट है, क्योंकि ये चाहते हैं कि एक ऐसा स्पाउस जो इनकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी से नहीं, इनको इमोशनली समझे एंड इनको इमोशनल समझ इमोशनली समझकर इनसे कनेक्ट हो एंड इनको अंदर से समझकर इनसे प्यार करे, इनसे प्यार करे एंड इनसे शादी करे। आपके फ्यूचर स्पाउस सम टाइम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेंगे, बहुत ज़्यादा सोचेंगे, रात को सो नहीं पाएंगे। हो सकता है कि इनको फ्यूचर के लेकर एंग्जाइटी रहती हो कि क्या होगा, किस तरीके से होगा, बिकॉज ये काफ़ी ज़्यादा इमोशनल और काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होंगे। एंड सम टाइम हो सकता है कि छोटी-छोटी बातें इन्हें इतनी ज़्यादा हर्ट कर दें कि इन्हें हमेशा फ्रस्ट्रेशन एंड गुस्सा आता रहता हो मन ही मन में। कुछ काम कर रहे हैं लेकिन तब भी कोई छोटी सी बात किसी ने बोल दी, वो तो कहकर भूल गया, लेकिन इनको वो पिंच कर रही है, अंदर ही अंदर इनको लग रहा है कि यार उसने ऐसा कैसे बोला, तो गुस्सा निकल रहा है, फ्रस्ट्रेशन निकल रही है। हो सकता है आप में से कई लोगों के फ्यूचर स्पाउस जॉइंट फैमिली में रहते हों, बिग फैमिली हो, उनके पास डॉग, पेट डॉग्स हो सकते हैं, पेट कैट्स हो सकती हैं। शॉपिंग मॉल्स में घूमना, शॉपिंग करना, ट्रैवल करना, नए नए प्लेसेस को देखना, इंजॉय करना इन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद होगा। लेकिन साथ ही में ये पैसे काफ़ी सोच समझ कर खर्च करेंगे, अननेसेसरीली पैसों को वेस्ट नहीं करेंगे। अगर कुछ फील्ड्स की बात की जाए तो आपके फ्यूचर स्पाउस की कोई बिजनेसमैन या बिजनेस वुमेन हो सकते हैं, कोई वुड या वाटर से रिलेटेड उनका काम या कारोबार हो सकता है, हो सकता है ओवरसीज़ रहते हों, वहाँ वर्क करते हों, फैमिली बिजनेस संभालते हों, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। या फिर किसी गवर्नमेंट जॉब में हो या फिर कहीं एडमिनिस्ट्रेटर हो।
मैनेजर हों। कुछ लोगों के लिए मैं ये भी देख पा रही हूँ, जादूगर हो सकते हैं, जिम्नास्टिक हो सकते हैं, एथलीट हो सकते हैं, योगा टीचर हो सकते हैं। एंड कुछ लोगों का काम ऐसा भी होगा कि रेगुलर क्लाइंट से मिलते होंगे एंड कुछ होता है ना जैसे कि सेल परचेज का काम, थिंग्स को फिक्स करते होंगे एंड देन अपना बिजनेस आगे बढ़ाते होंगे, या कोई कंपनी का टारगेट पूरा करने के लिए क्लाइंट से मिलते होंगे एंड क्लाइंट्स को फिक्स करते होंगे, जैसे कि कॉल सेंटर्स में होता है। कुछ लोगों के लिए मैं ये भी देख पा रही हूँ आपके फ्यूचर Spouse सोल्जर्स हो सकते हैं, आर्मी मैन हो सकते हैं, पुलिस ऑफिसर्स हो सकते हैं, जर्नलिस्ट हो सकते हैं। अब अगर बात करें कि आपके In-laws कैसे होंगे, तो आपके फादर इन लॉ बहुत अच्छे होंगे, बहुत लविंग होंगे, केयरिंग होंगे, आपको अंडरस्टैंड करेंगे एंड आपकी काफ़ी प्रशंसा करेंगे एंड तारीफ़ करेंगे एंड आपसे काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस भी होंगे। आपकी फैमिली ज्वाइंट हो सकती है, एक से ज़्यादा उसमें मेंबर हो सकते हैं। हो सकता है कि पूरी ज्वाइंट फैमिली में से एक दो मेंबर्स की आपसे अच्छे से ना बने, लेकिन वो भी टॉक्सिक नहीं होंगे, जस्ट लाइक रेगुलर की हाँ कुछ अनबन हुई and then things sort out हो गई। थोड़ी सी आपके ससुराल वाले आपकी लाइफ में तांक झांक रखने वाले होंगे, आपको स्टॉक करने वाले होंगे कि आप क्या कर रहे हो एंड किस तरीके से कर रहे हो, कहीं उन, उनकी तो कुछ बुराई नहीं कर रहे हो। अक्सर ये प-, लोग स्टार्टिंग में आपको कहते हैं ना कि चेक करते रहेंगे, तो वैसी एनर्जी आपके In-laws की आ रही है। लेकिन धीरे धीरे जब ये आपको समझ जाएंगे, आपको जान जाएंगे, वैसे ही आ, ये इन सब चीज़ों से पीछे हट जाएंगे। आप में से काफ़ी लोग सोलमेट्स एंड कुछ लोग ट्विन फ्लेम कनेक्शन में भी हो सकते हो, तो उनके साथ भी आपकी वेडिंग की पॉसिबिलिटी अच्छी है। और अगर फैमिली नहीं मान रही है तो फैमिली मान जाएगी। कुछ लोग ऐसे होंगे जो नहीं मानेंगे एंड वो हो सकता है कि आफ्टर मैरिज आपको स्टॉक करते रहें या अनबन क्रिएट करते रहें, थोड़ी सी डिस्टर्बेंस क्रिएट करते रहें, लेकिन विद टाइम थिंग्स मैनेज हो जाएंगी। मैं यहाँ पर ये भी देख पा रही हूँ कि आप या आपके फ्यूचर Spouse काफ़ी टाइम से एफर्ट्स लगा रहे हो कि आपकी मैरिज हो जाए, लेकिन आपकी मैरिज हो ही नहीं रही है, जिसकी वजह से आप लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो, डिस्टर्ब्ड हो एंड काफ़ी ज़्यादा एंग्जाइटी हो रही है फॉर द फ्यूचर कि फ्यूचर में क्या होगा, होगी भी इसके साथ या नहीं होगी। आप में से कई लोग ऑलरेडी डील कर रहे हो किसी पर्सन के साथ। आपकी मदर इन लॉ थोड़ी सी ऐसी हो सकती हैं कि वो आपकी ईजिली ना सुने, आपकी ईजिली ना माने एंड हमेशा आपके बीच में और आपके फ्यूचर Spouse के बीच में, चाहे आपके फ्यूचर Spouse हस्बैंड हैं या वाइफ हैं, उनके बीच में डिस्टर्बेंस क्रिएट करें एंड आप दोनों को अलग करने की कोशिश करें। लेकिन विद टाइम थिंग्स मैनेज हो जाएंगी बिकॉज यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड है। अब हम लोग चेक करते हैं कि आपकी वेडिंग होगी कब तक। अगर ये रीडिंग रेजोनेट करी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। कार्ड्स यहाँ पर आए हैं travelling, conditioning, the outsider and the thunderbolt. मैं देख रही हूँ कुछ लोग किसी relationship से डील कर रहे हैं एंड उनकी फैमिली नहीं मान रही है, जिसकी वजह से एक सेपरेशन फेज चल रहा है। बहुत कम बात हो रही है या बिल्कुल बात नहीं हो रही है।
लेकिन फिर भी आपकी मैरिज की पॉसिबिलिटी है बिकॉज़ यहाँ पे कार्ड है ट्रैवलिंग का। जिन लोगों ने भी पाइल टू चूज़ किया है उन लोगों की मैरिज जब भी ये रीडिंग देख रहे हैं बिकॉज़ ये टाइमलेस है, तब से नेक्स्ट एट मंथ्स में फिक्स हो सकती है, हो सकती है। एंड आपको इसके लिए क्या करना है, आप जो भी नेगेटिव फील कर रहे हैं, नेगेटिव एक्सपीरियंस कर रहे हैं, उससे बाहर निकलिए, खुद की ग्रोथ पे ध्यान दीजिए, खुद की अचीवमेंट्स पर ध्यान दीजिए। तो ये थी आप लोगों की reading. Thank you so much for watching. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. Bye for now, have a good day, take care.